आर व्रत्पी हमारी ऐसी हो गई कि हम दूसरे को सुखी नहीं देख सकते कि मैं अगर दान कर रही हूँ तो केवल मेरा ही होना चाहिए इसमें किसी दूसरे का नहीं होना चाहिए पर शिव महा पुरान की कथा करती है एक चावल का दाना मात्र एक धान एक धान एक चावल का दाना जब हम शुमंदिर में समर्पित करते हैं दान करते हैं तो ज़रा विचार करना पुन्न किस-किस को मिलता है एक चावल के दाने का एक धान का पुन्न किस-किस को मिला है पहला पुन्न मिला माता प्रत्वी को उससे प्रगट हूँ दूसरा पुन्न मिला एक इल्ली को जिसने इसका इसपर शकर कर छोड़ दिया तीसरा पुन्न मिला एक पक्छी को जिसने इसका इसपर शकर कर छोड़ दिया चोथा पुन्न मिला जिसने इसको उगाया पांचवा पुन्य मिला जिसने इसको जड़ाया जिसने उगाया था वो नहीं जड़ा घर की विचारी पत्नी जड़ा रही छटा पुन्य मिला जब ये कहीं मल कर निकाला गया, कहीं मशीन में गया जिसने निकाला साथवा पुन्न मिला जब ये निकल कर घर में आया जिसने समाल कर रखा आठवा पुन्न मिला जिसने इसको ले जाकर कहीं छोड़ा बजार तक पहुचा बजार से फिर वो निकल कर आया दसवा पुन्न मिला जिसने शिवजी को इसको चड़ाया तब इनके खाते में भी एक चावल के दाने का एक धान का पुन कट कट कर जाता रहा और इतने जीवों का कल्यान कर दिया एक धान एक चावल के दाने ने इतने को कल्यान कर दिया विचार करना केवल आप अगर भजन कर रहे हो घर का कोई एक व्यक्ति भजन कर रहा है घर का एक व्यक्ति अगर दान कर रहा है घर का एक व्यक्ति अगर जल भी चड़ा रहा है गरता एक व्यक्ति भी, अगर मंत्र जाप कर रहा है, वैसे तो शुपुराण कती है, कि घर में चार लोग हैं, तो चारो जल चड़ा, घर में चार लोग हैं, चारो दान करो, घर में चार लोग हैं, चारो भजन करो, घर में पांच लोग हैं, पांचो भजन करो, घर में जितन कथा कवर्णन किया देवराज के प्राण छूटे उस समय पर देवराज के पास में पुण्ड नहीं था सत्कर्म नहीं था तब देवराज को मालूम पड़ा कि भगवान संकर के गण मुझे लेने के लिए तो देवराज संकर ने कहा तेरी बूड़ी मा रोज प्रती दिन श्यूमंदर में जाकर एक लोटा जल चड़ाती थी उसका पुं में तेरे साथ में आ गया इसलिए ते लाज धाम एक लोटा जल देवराज नाम के ब्रहमन की माता ने चड़ाया था वो एक लोटा जल काम आया है देवराज के देवराज करा मेरे जैसे पापी को आपने तार दिया क्यों तार दिया मैंने तो छल करा बैमानी करी कपट करा नारी को गलत दृष्टी से देखा धन चुरा कर लाया कितना धन में ने चुराया कितना गलत काम करा, उसके बाद भी भोले ना आपने मुझे तार दिया, शिवजी करते हैं, देवराज, तुझे तारने का कारण के बले के तेभी माता रोज शिवजी के मंदर जाती है, ठंड लग रही है, गर्मी पड़ रही है, बारिस पड़ रही है, पाओ कप कपा रहे हैं तो भी पूरी मा बुजुर्ग मा शुमंदिर तक जा रही है आप में भी हमने देखा है 36 गड़ के हो चाहे गुजरात के महराश्त के राजस्थान के चाहे जहां के लोग हैं जितने भी भक्त शुमहापुराण की कथा सुन रहे हैं इनका भाव इनका हर्दय एक बात लोटा जल लेकर जाते हैं चाहे गर्मी पड़े बारिस पड़े ठंड़ पड़े कुछ भी हो शिव के द्वार जाना चंकर की चोखट पर जाना एक लोटा जल का कितना मात्व है जर अविचार करिएगा ददीचे लिशी की धर्म पतनी का स्राप देवताओं के जड़ा जरा ध्यान देना कई लोग करते हैं गुरुजी ये एक लोटा जल तुम कहां से लेकर रहे हो ये एक लोटा जल की महत्वता कहां से लेकर रहे हो जो दुनिया के लोग शिव महा पुराण पर उंगली उठाएं संकर जी की पूजन पाट पर उंगली उठाएं उनको ये कथा जरूर सुना देना कि एक लोटा जल कहां से आया शिव मंदिर में जवाबा कभी जाएं संकर भगवान की तभी ऐसा मुका लगे भी आपको लगे भी कि नहीं आपका ये कम हो रहा है आप जानते हो कि मुझको ये काम करवाना हो और ये काम आगे होई नहीं रहा है ये फाइल आगे बड़ी नहीं आपको लगे ये फाइल आगे नहीं बड़ी शिव जी पर जल चड़ाओ उस चड़े होगे जल को जब आप खोड़ा सा लेकर आते हो आपको बताया कि खाली लोटा नहीं लाना चाहिए खाली कलश संकर जी के मंदिर से बाब किस नहीं लाना संकर भगवान को जल चड़ाया चड़ाने के बड़ थोड़ा सा जल हाथ में या कटोरी में या कलश में Specure लिया बले तो भूण लाव पर अपने गर पर लेकर आउस DO भूंद जल का भी इस फर्श कलश के अंदर हाथ की तन उंगलिआं लगाकर अगर पशूल पटच करकर मात्र अपने उस कलष के उसको यह सकी प्रदियोने उसको यह सकी प्रदियोने तरिशूल का दान तरिशूल का इस्परश एक बहुत अच्छी बात पहना चाहेंगे आपके इस्तिमर्ण में देना चाहेंगे बहुत सुन्दर सुन्दर कभी अगर मुका लगे कभी अगर मुका लगे और सिंकर वहान का बहुत सुन्दर सुन्दर हो गए बहुत सुन्दर सुन्दर हो गए और बहुत अच्छी चड़ी ए वेल पत्र बी चड़ी और तुरां भी अच्छ कड़ा हुआ है फूल भी अच्छे चड़े हुए है और आप्सक्त पहाँ अच्छा सिंगार हो गया है और तुम्हें कभी मुख्चा लग जा एसा माला हो जाँ पुझे जी को या पंडित जी को कह दो या पंडित जी सिंवा नहीं हो शिवजी का छ संगार हो गया हो तो माला केवल ट्रिशूल की जो ट्रिशूल है उस त्रिशूल पर युस माला को अगर आपके वर टांगी दिया तो भी आप उनती की सीड़ी पर आप बढ़ना प्रादम कर देते हैं पर किस समय पर जब भगवान का पूर्ण शिवजी का हो गया और माला तुम्हारे हाथ में है और तुमने देखा भगवान का शिवजी अब शिवजी पर माला चड़ाओं और शिंगार जिर जाएगा तो उस माला को आप अपने इस्त्राप्ति के लिए अपने आनंद के लिए अपनी उनती के लिए आप उसको प्रिशूल पर चड़ा जाए हैं कि कभी मौका लगे और आप किसी कॉम्पुटिशन एक्जाम में बेट लाएं या एक ही जगा पर सर्विस करते करते बहुत समय हो गया और वहां पर उन्नती नहीं हो रही आपका प्रमोशन नहीं हो तब साथ बेल पत्र केवल त्रिशूल का तीन जो त्रिशूल में तीन नोक होती है पहले साइट की दोनों इस पर शूच के बीच का इस परश करकर अपने हिरदई की कामना करकर हशुक सुन्दरी वाली जगा पर मात्र चड़ा देने पर भी व्यक्ति जिजगा पर नुकरी कर र त्रिशूल बहलवान देवाधी देव आनंद करने वाले महदेव के चुछ आत में आया है वो त्रिशूल को इसे लोगा त्रिशूल को सब्सक्राइए